सो Hello Everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा topic है बहुविकल्पीय प्रश्न। आज के हमारे इस वीडियो में हम समाजशास्त्र के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न के विषय में जानेंगे। वीडियो में बताए गए प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर समाजशास्त्र के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, तो इसलिए आप सब वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं बहुविकल्पीय प्रश्नों के विषय में। हमारा पहला प्रश्न है, एम एन श्रीनिवास का जन्म कब हुआ? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर वन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी, ऑप्शन नंबर टू उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी, ऑप्शन नंबर थ्री उन्नीस सौ बीस ईस्वी, ऑप्शन नंबर फोर उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ सोलह ईस्वी। एम एन श्रीनिवास का जन्म उन्नीस सौ सोलह ईस्वी को हुआ था। हमारा दूसरा प्रश्न है, एम एन श्रीनिवास को पद्म भूषण कब मिला था? आपके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन नंबर वन उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर टू उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर थ्री उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, ऑप्शन नंबर फोर उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी। एम एन श्रीनिवास को पद्म भूषण 1977 को मिला था। हमारा तीसरा प्रश्न है, एम एन श्रीनिवास को किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए पद्म भूषण मिला था? आपके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन नंबर वन कृषि एवं अभियांत्रिकी, ऑप्शन नंबर टू कला, ऑप्शन नंबर थ्री साहित्य, ऑप्शन नंबर फोर विज्ञान। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन कृषि एवं अभियांत्रिकी। एम एन श्रीनिवास को कृषि एवं अभियांत्रिकी क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए पद्म भूषण मिला था। हमारा चौथा प्रश्न है, एम एन श्रीनिवास निम्न में से किस विश्वविद्यालय के माननीय विदेशी सदस्य रह चुके हैं? आपके ऑप्शंस हैं, option number one British Academy, option number two American Academy, option number three दोनों, ऑप्शन नंबर फोर कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री दोनों। M N Srinivas British Academy और अमेरिकन एकेडमी, इन दोनों ही विश्वविद्यालय के माननीय विदेशी सदस्य रह चुके हैं। हमारा पांचवा प्रश्न है, बड़ौदा तथा दिल्ली विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र के विभागों की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन नंबर वन M N Srinivas, option number two Desai, option number three Andre Beteille, option number four Majumdar. तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number one M N Srinivas. Baroda तथा दिल्ली विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र के विभागों की स्थापना का श्रेय एम एन श्रीनिवास को दिया जाता है। हमारा छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक एम एन श्रीनिवास की है? आपके ऑप्शंस हैं option number one marriage and family in Mysore, option number two social change in modern India, option number three the dominant caste and other essays, option number four ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर ये सभी। ये सभी पुस्तकें एम एन श्रीनिवास की हैं। हमारा सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है? आपके ऑप्शंस हैं option number one Yogendra Singh, option number two M N Srinivas, option number three G S Ghurye, option number four A R Desai. तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number two M N Srinivas. संस्कृतिकरण की अवधारणा एम एन श्रीनिवास ने दी है। हमारा आठवां प्रश्न है, संस्कृतिकरण प्रक्रिया के अनुसार निम्न जातियां जिस जाति के व्यवहारों का अनुकरण करती हैं उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर वन प्रभु जाति, ऑप्शन नंबर टू ब्राह्मण जाति, ऑप्शन नंबर थ्री द्विज जाति, ऑप्शन नंबर फोर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन प्रभु जाति। संस्कृतिकरण प्रक्रिया के अनुसार निम्न जातियां जिस जाति के व्यवहारों का अनुकरण करती हैं उसे प्रभु जाति कहते हैं। हमारा नौवां प्रश्न है, social change in modern India नामक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं option number one M N Srinivas, option number two Ghurye, option number three Desai, option number four कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number one M N Srinivas. Social change in modern India नामक पुस्तक एम एन श्रीनिवास ने लिखी है। हमारा दसवां प्रश्न है, श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के लिए आरंभ में किस शब्द का प्रयोग किया था? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन ब्राह्मणीकरण, ऑप्शन नंबर टू लौकिकीकरण, ऑप्शन नंबर थ्री नगरीकरण, ऑप्शन नंबर फोर पश्चिमीकरण। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन ब्राह्मणीकरण। श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की प्रक्रिया के लिए आरंभ में ब्राह्मणीकरण के शब्द का प्रयोग किया था। हमारा ग्यारहवां प्रश्न है, पोस्ट मॉडर्न कंडीशन पुस्तक के लेखक कौन हैं?
आपके ऑप्शंस हैं option number one Toynbee, option number two David Harvey, option number three Srinivas, option number four Desai. तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number one Toynbee. Post modern condition पुस्तक के लेखक टॉयनबी हैं। हमारा बारहवां प्रश्न यह है कि केतकर ने अपनी किस पुस्तक में संस्कृतिकरण की अवधारणा दी है? आपके ऑप्शंस हैं option number one history of caste in India, option number two social change in modern India, option number three दोनों, ऑप्शन नंबर फोर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number one history of caste in India. Ketkar ने history of caste in India नामक पुस्तक में संस्कृतिकरण की अवधारणा दी है। फ्रेंड्स, ये थी जानकारी कुछ बहुविकल्पीय प्रश्नों के विषय में। उम्मीद करते हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।